लो गाईज मैं उलीशा स्वागत करती हैं से भीकाप किपने योटीव चैनल गियो नियूस में गाईज कोविट के चंते भारत में हर जगा पर अफरात अफरी का माहोल है हर दिन हो रही कोविट मरुजों की मोत ने हर शक्स को डरा दिया है अगर आम इनसान का ये हाल तो जड़ा सोचे हेल्थ केर वर्कर्स और एंबुलेंस के ड्राइवर का क्या हाल होगा जिने हर दिन ना चाने कितने शवों के धिर अपनी गाड़ी में ले जाने पड़ रहे हैं दिन भर के इस मानसिक तनाओ से ठके एंबुलेंस ड्राइवर का वीडियो इंटरनेट पर काफी ज़्यादा वाइरल हो रहा है इस वीडियो में ड्राइवर सड़क से गुजर रही बाराग को देख डांस करने लगता है दसल ये वीडियो उत्राखट से वाइरल हुआ है जिसमें नैनिताल का रहने वाला एक एंबुलेंस ड्राइवर महेश डांस करता नजर आ रहा है और जानकाई में ऐसा बताया जा रहा है कि वीडियो को 26 अपैल को कैप्चर किया गया है जब हल्दुआनी से बाराथ उस अस्पताल के सामने से गुजरी जहां पर महेश काम करता है तब बाराथ को देख महेश खुद को डांस करने से रोक ना सका और पीपी किट पहने बाराथ में ही शामिल हो गया और डांस करने लगा उसके डांस का वीडियो बारात में शामिल किसी महमान ने बना लिया और जानकारी में ऐसा बताया जा रहा है कि महेश दिन बर कोविड मरीजों को और शवों को ले जाता है और जिसके चलते वो मांसिक रूप से ठका हुआ महसूस कर रहा था इसलिए जैसे ही वहाँ से बारात निकली उसने डांस करके खुद को तनाव मुप्त कर लिया और इंटरनेट पर ये वीडियो वारल होने के बाद जानतर यूजर्स ने इसे एंटर्टेनिंग बताया जब कि कुछ यूजर्स ने कहा कि ड्राइवार अपने आस्पात के लोगों को भी संकर्मित कर सकता है क्यूंकि भारत में पिछले 24 घंटों में एक दिन के आकडों में सबसे ज्यादा मोते दर्च की गई जहां एक दिन में कॉविट के 3,60,960 एक्टिव केस मिले वह एक 3,203 में लोगों की मोत हुई है गाइस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमाई चानल को सब्सक्राइब करना ना पूले